Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 29 October 2020 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के Editorial पेज और आइडिया पेज से कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आज अपन डिस्कस करेंगे। Number one, will discuss about Jammu Kashmir reality, फिर अपन बात करेंगे प्रोसीड विद क्वेश्चन, फिर बात करेंगे another brick in the wall. ये अभी जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन से रिलेटेड 100% कट ऑफ गई है उससे रिलेटेड है। ये यूएस और इंडिया के बीच में 2+2 जो अभी मीटिंग हुई है जिसमें बेका एग्रीमेंट हो गया, ऐसे करके सारे चारों इम्पोर्टेंट जियो स्ट्रेटेजिक या फिर मिलिट्री इंफॉर्मेशन रिलेटेड जो भी एग्रीमेंट है सिक्योरिटी से रिलेटेड, वो एग्रीमेंट्स इंडिया और यूएसए के बीच में साइन हो चुके हैं। तो उनसे रिलेटेड कॉशियस वे में हम कैसे आगे बढ़ें, क्योंकि यूएसए में अभी इलेक्शंस भी चल रहे हैं तो उन्हें भी हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। तो कुछ पॉइंट मिल सकते हैं अपने को एक्स्ट्रा, वो देखेंगे। ये बिहार के इलेक्शन से रिलेटेड है कि किस तरीके से बिहार में एक इलेक्शन से पहले एक जो अपोजिशन पार्टीज थी, रूलिंग पार्टी में तो क्या एनडीए है वहाँ पे, तो अपोजिशन पार्टीज़ ने कंसर्न शो किया था कि अभी वोटिंग टर्नआउट जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत कम आएगा। बट फर्स्ट फेज जैसे कंप्लीट हुआ तो पता पड़ा कि 2015 में जब वोटिंग टर्नआउट देखा गया था that was 56.9%, और अब की बार जो वोटिंग टर्नआउट है जो कल का रहा है that is fifty three point three, fifty three point three four percent, that is remarkable. Okay, तो इस तरीके से आप देख सकते हो कोविड नाइन्टीन का जो असर है दिमागों पे वो थोड़ा सा कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। और इसके अलावा सारी फिर पॉलिटिक्स के बारे में बातें, काम की चीज़ इतनी सी थी कि पॉलिटिकल जो वोटिंग टर्नआउट है that is good. इस पेज पे तीन आर्टिकल्स हो गए, ये पे ये आर्टिकल अपन ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे नहीं। नेक्स्ट पेज पे देखें आइडिया पे, तो ये देखो कि आप भीमा कोरेगांव वाला जो इशू है जिसमें अभी आपको पता है लगातार कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इश्यूज चलते रहते हैं, तो आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है बस, बाकी तो इसमें पूरी की पूरी पॉलिटिक्स है, वो अपने को ज़्यादा दिमाग लगानी नहीं है उसमें। तो फिर भी आप देखना चाहो देख लेना कि भीमा कोरेगांव का ये इशू है क्या। बेसिकली ये एक विलेज है महाराष्ट्र में, ठीक है, जो कि पुणे डिस्ट्रिक्ट में रह है। यहाँ पर 1818 में एक बैटल हुआ था जिसमें ब्रिटिश आर्मी में कुछ बहुत सारे दलित सोल्जर्स थे एक तरफ, और दूसरी तरफ थे आप देखोगे पेशवा बाजीराव सेकंड की आर्मी जो कि एक ब्राह्मण थे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे जो कास्ट सिस्टम है उसका यहाँ पर एक इम्पैक्ट देखने को मिलता है कि ब्रिटिशर्स की तरफ से तो लड़ाई लड़ने वाले कौन से थे, दलित माहर्स थे, और दूसरी तरफ पेशवा बाजीराव जो खुद ब्राह्मण थे। तो ऐसा करके इसको एक कम्युनल या फिर अपन कह सकते हैं ना कि सोशल टैग दे दिया गया है कास्टिज्म का। उसके बेसिस पे अब इस पे क्या होता है कि माहर जो कम्युनिटी है वो कहीं ना कहीं इस इस इवेंट को कमेमोरेट करने के लिए गैदर करते हैं, एक दूसरे इकट्ठे होते हैं और इसको सेलिब्रेट किया जाता है। अब इस चीज़ को कहीं ना कहीं ये चीज़ पॉलिटिक्स के हत्थे चढ़ गई अभी, ठीक है, कि क्या इशू है ये। देखो ब्रिटिशर्स ने तो अपना काम कर दिया डिवाइड एंड रूल वाला, उसमें कोई डाउट नहीं है। हाँ ये भी बात सही है कि हमारे यहाँ पर कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट था, बट अभी की जो पॉलिटिक्स है वो और भी ज़्यादा हद तक पहुँच गई है, जिसमें इस भीमा कोरेगांव वाले इशू पर जो भी कोई कमेंट करता है वो उस तरीके से मतलब एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट सा सिनेरियो बन चुका है जिसमें आज पॉलिटिक्स चल रही है, ठीक है। उसके बेसिस पे अर्बन नक्सल नक्सलिज्म की बात भी होती है, अलग अलग मतलब कोटेशन दिए जाते हैं, ठीक है। वो अपने काम की ज़्यादा बात है नहीं, जो काम की बात थी वो ये कि भीमा कोरेगांव बैटल या फिर ये इशू है क्या, ठीक है। अब देखते हैं और कौन सा आर्टिकल इस पेज पे अपन डिस्कस करने वाले हैं। देखो अलायंस अरिथमेटिक एंड लीडरशिप ये अपने काम का आर्टिकल नहीं है, और ये आर्टिकल है जो एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल इस आइडिया पेज से, that is unfinished task, ये अपने यहाँ अच्छे से डिस्कस करेंगे। जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है आर्टिकल 44 के अंडर डीपीएसपी में, वो उससे रिलेटेड एक इशू है, वो अच्छे से बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Discussion. फर्स्ट आर्टिकल है जम्मू कश्मीर रियलिटी। अभी आपको पता है कि अगस्त 5 2019 को जम्मू कश्मीर जो ऑलरेडी स्टेट था और उसके पास में बहुत सी ऑटोनॉमी थी, कुछ स्पेशल स्टेटस भी दिए हुए थे आर्टिकल 370 में, वो एब्रोगेट किया था। और उसके अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट में अभी लगभग लगभग 23 पिटिशंस लगी हुई हैं कि कैसे भी करके जो डिसीजन लिया गया है कि जिसमें जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस रिवॉक किया गया है उसको या तो रिवॉक किया जाए या फिर उसकी वैलिडिटी एटलीस्ट पता पड़े कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस थे या वो सही थे या गलत थे। तो कहने का मतलब अभी जो बाइफर्केशन था इस स्टेट का दो यूटीज़ में, एक तरफ जम्मू कश्मीर एक तरफ लद्दाख, जो 5 अगस्त 2019 को हुआ था, वही अभी इशू सुप्रीम कोर्ट में अटका पड़ा है कि बैक टू बैक जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कुछ नए लॉज लेकर के आती है, जिसमें आप देखोगे कि एक तो ये अभी जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है अक्टूबर 27 का, जिसमें लैंड रिलेटेड जो रूल्स हैं उनको चेंज कर दिया और ये कहा कि अब इंडिया से कोई भी जा कर के, ठीक है, कोई भी इंडियन सिटीज़न वहाँ जा कर के लैंड परचेज कर सकता है। दूसरी तरफ आप देखोगे कि अप्रैल में आपने देखा कि न्यू डोमिसाइल रूल्स भी नोटिफाई किए गए थे। तो कहने का मतलब एक इश्यू जो मेन था वो सॉर्टेड है ही नहीं, और बैक टू बैक दो नए नोटिफिकेशन सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिए। तो यहाँ पर एक कहीं ना कहीं जो जम्मू कश्मीर के लोग हैं उनके कंसर्न्स यहाँ पर एड्रेस करने की ज़रूरत है, क्योंकि हुआ क्या है कि वहाँ पर अभी जम्मू कश्मीर यूटी है तो वहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा वहाँ पर थे, तो उन्होंने ये कहा कि ये जो नोटिफिकेशन है ना मॉर्निंग वाला, इससे आप चिंता में ना हो, कोई भी आउटसाइडर जो है वो यहाँ पर ज़मीन लेगा भी नहीं। और दूसरी चीज़ आप देखोगे तो यहाँ पर हम एथनिक वैरायटी या फिर एथनिक जो आपकी खुद की कंसर्न्स हैं कि एथनिसिटी में आपकी कोई डाइल्यूजन ना आए, वो आपके डेफिनेटली एड्रेस किए जाएंगे। तो लोगों के बीच में डर है या फिर जो ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग स्टेट पार्टीज़ थी उनमें भी एक डर है कि कहीं ना कहीं डेमोग्राफिक चेंजेस को लेकर के सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत ही हेस्टी वे में आगे काम कर रही है, जो कि कहीं ना कहीं उनको और ज़्यादा एलिनिएट कर रही है। ठीक है, तो ये चीज़ अपने आप में थोड़ा सा कंसर्निंग बन जाती है। आप देखो तो यहाँ पर आर्टिकल ये बोल रहा है कि कैसे भी करके गवर्नमेंट को एटलीस्ट उस वर्डिक्ट का तो वेट करना चाहिए कि कोर्ट क्या देना चाह रहा है उन पिटिशंस का, जो तेईस पिटिशंस लगी हुई है। इसमें कहीं ना कहीं एक निर्विरोध, एक निर्विवादित रूप में आगे बढ़ना चाहिए, that means fait accompli based आगे बढ़ना चाहिए सेंटर को। अब देखो सेंटर चाहता है कि कैसे भी करके जम्मू कश्मीर की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो रिकॉन्साइल करे, सेटलमेंट करे और कैसे भी करके एक एक्सेप्टेंस अपने दिमाग में सेट करें कि 5 अगस्त 2019 का डिसीजन है वो जम्मू कश्मीर के लोगों के फेवर में है। बट लैंड रूल्स में और डोमिसाइल से रिलेटेड जो ये जो चेंजेस लाए गए हैं इनसे तो ये देखो सिचुएशन और ज़्यादा बिगड़ गई है कि वो जल्दी से एक्सेप्ट करें ये मुश्किल है। ठीक है, दूसरी तरफ हम देखें गवर्नमेंट के जो एक्शंस हैं उसमें कहीं ना कहीं ये डर भी है कि एथनिक, पॉलिटिकल और रिलीजियस आइडेंटिटी जो जम्मू कश्मीर की बनी हुई है उस पर कहीं ना कहीं असॉल्ट है, अटैक है, ये कंसिडर किया जाता है। और ये अपने आप में बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस भी रखता है जब हम जम्मू कश्मीर को हमारे कंट्री की मेन स्ट्रीम में लाने की बात करते हैं। दूसरी तरफ आप बात करोगे जो सेंटिमेंट्स और जो रिफ्लेक्शंस आते हैं इन सारे इंसिडेंट का, जो रिएक्शन जम्मू कश्मीर की तरफ से आता है, तो आप देखो अब गुपकर डिक्लेरेशन अपने आप ही निकल के आ गया, जहां पर अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज जैसे चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो चाहे पीडीपी हो, उन्होंने मिलकर के एक अपनी खुद की अलायंस बना दी और उन्होंने भी क्या कहा कि it's a massive assault on Jammu Kashmir people. ठीक है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि कितनी प्रॉब्लम और बढ़ सकती है। रही सही में आप देखो तो लद्दाख वाले रीजन में भी कहीं ना कहीं ये एक कंसर्न बना हुआ है कि कहीं हमारा डेमोग्राफिक, जो हमारी डेमोग्राफी है वो चेंज ना हो जाए, कि बाहर के लोग या फिर आउट ऑफ लद्दाख के जो लोग हैं वो यहाँ पे आके सेटल होना शुरू ना हो जाए। तो पॉइंट यही बार बार में आता है कि कैसे भी करके आप इनको पहले जो आपने प्रोमिसेस किए हैं वो प्रोमिसेस पहले कंप्लीट करने चाहिए। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि केवल एक जम्मू वाला रीजन है जहाँ पे रूलिंग पार्टी जो है अभी सेंटर में बीजेपी, उन्हीं की डोमिनेंस है, वहाँ पर इस चीज़ के लिए एक्सेप्टेंस है। बाकी और जो दो रीजन्स बच गए, कश्मीर वाला रीजन और एक लद्दाख वाला रीजन बच गया, वहाँ पर अभी भी कहीं ना लद्दाख में थोड़ा बहुत कंसर्न है, वो बात अलग है कि अभी इलेक्शन हुए हैं तो वहाँ पर रूलिंग पार्टी जो सेंटर में है उन्हीं को मेजोरिटी मिली है, बट आप देखोगे तो कश्मीर में तो थोड़ा एलिनिएशन अभी भी कंटिन्यूअस बना हुआ है। ठीक है, तो हमें कहीं ना कहीं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर आती है इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग देखें तो कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ना जम्मू कश्मीर को लेकर के कहीं ना कहीं ये चीज़ करती है कि we do what we do. ठीक है, हम वो करते हैं जो हम कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि हम कर सकते हैं, जो हमें करना चाहिए वो ही हम करते हैं और हम वो कर सकते हैं, लाइक that. तो इस तरीके से आप देखोगे तो जम्मू कश्मीर में कहीं ना कहीं एक मोनोपोली एक मोनोपोली टाइप चीज़ हो जाती है ना, क्योंकि यूटी बन गई तो सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर चली गई, तो उस केस में कहीं ना कहीं कंसर्न भी आते हैं कि भाई पहले स्टेट भी था, आपने वहाँ पर ये भी कहा है कि स्टेटशिप को री इंट्रोड्यूस भी कर देंगे, री स्टैब्लिश भी कर दिया जाएगा, बट उन केसेस को आपको पहले हैंडल करना चाहिए, क्योंकि लोगों को पहले आप जॉब प्रोवाइड करो, वहाँ पर डेवलपमेंट लेकर के आओ, जिसके बेसिस में आपने कहा था कि जम्मू कश्मीर का जो स्टेटशिप है और जो या फिर स्पे, स्पेशल स्टेटस दिया हुआ है उसको रिवॉक करने की ज़रूरत है, तो वो देने की ज़रूरत है वहाँ पर। मतलब एम्प्लॉयमेंट, लैंड राइट्स वहाँ के लोगों के वो प्रोटेक्ट होने की ज़रूरत है, जिससे कि जम्मू कश्मीर के लोग ज़्यादा एलिनिएट ना हो। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। Proceed with caution. India US के बीच में टू प्लस टू मैकेनिज्म अभी आपको पता है चल ही रही बातें चीतें, और इसमें भी आपने देखा कि अभी लास्ट जो एक इंपॉर्टेंट फंडामेंटल एग्रीमेंट्स में से चौथा एग्रीमेंट था, that was bilateral comprehensive global strategic partnership के बेसिस पे जो बेका जो एग्रीमेंट था वो भी साइन हो गया है। तो आप देखोगे इनके बीच में कहीं ना कहीं इस टर्मिनोलॉजी को बार बार यहाँ पर हाईलाइट किया जा रहा है कि जहाँ पे ज़्यादातर कंट्रीज़ या ये कहें कि चाइना पर्टिकुलरली ये कहता है कि एशियन नेटो या फिर ये तो एक अलायंस क्रिएट हो रहा है, तो यहाँ पर विवेक काटजू जी बहुत बढ़िया तरीके से समझाते हैं कि अलायंस और पार्टनरशिप में बहुत डिफरेंस है, और आप इसको टर्मिनोलॉजी को देखोगे तो ये क्या है, bilateral comprehensive global strategic partnership, term भी पार्टनरशिप ही यूज़ हो रही है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। तो अब रही सही में आप देखो यूएसए में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के कैंपेन चल रहे हैं और टू प्लस टू का एक सेशन कंडक्ट होना, वो भी तब जब केवल एक हफ्ता तक बचा है इलेक्शन होने में, तो वहाँ पर भी हमें ध्यान देने की ज़रूरत है थोड़ी सी कि जो डोनाल्ड ट्रंप आएंगे या फिर जो बाइडन आएंगे, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप भी अपनी तरफ से अभी तक बहुत एक्सट्रीम जा चुके हैं चाइना के अगेंस्ट में, चाहे ट्रेड वॉर को लेकर के देखें, चाहे फिर वो ये जो कोविड नाइन्टीन का इशू है उस पर वुहान वायरस बोल दिया, कभी चाइनीज़ वायरस बोल दिया, तो उन चीज़ों को लेकर के देखें तो दूसरी तरफ जो बाइडन जो कि कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज जैसे इश्यूज़ पे थोड़ा बहुत एक चाइना से एटलीस्ट Discussion तो शुरू करेंगे। तो कहने का मतलब कोई क्लैरिटी नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप आएंगे या फिर जो बाइडन आएंगे, तो उस चीज़ को हमें ध्यान में रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमने ये एग्रीमेंट कर तो लिए, पार्टनरशिप स्टैब्लिश तो कर ली, पर हमारी जो एक होती है ना इंटर हमारी जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी है वो कहीं हम सबज्यूम ना कर दें, ठीक है। रही सही में आप देखोगे कि जो दोनों पार्टी हैं, यूएसए के डेमोक्रेट्स हो गए या फिर बात करें रिपब्लिकन्स, वो कहीं ना कहीं इंडिया को तो सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बायलैटरल टाई जो हो, हो रहे हैं आज इंडिया यूएस के बीच में, वो डेफिनेटली फ्यूचरिस्टिक है, उसमें डाउट नहीं है। बट फिर भी हमें कहीं ना कहीं केवल एक कंसिडरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना चाहिए कि केवल चाइना है ना उसकी वजह से ही ये एग्रीमेंट्स हुए हैं, नहीं। आज आप देखोगे तो और भी लाइक माइंडेडनेस भी देखो, फिर और भी डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज़ की बात करो। जैसे अभी मैं लेटेस्ट ही बताऊं आपको डेवलपमेंट, जो फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रों, उन्होंने भी तो स्टेटमेंट दी है ना, ठीक है, कि किस तरीके से अभी कल आर्टिकल इसमें भी था, एक्सप्लेन पेज में भी, जब उन्होंने ये कहा कि भाई इस्लामिज्म है वो कहीं ना कहीं अंडर थ्रेट है, तो उस चीज़ को लेकर के पाकिस्तान और टर्की ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से उन पर असॉल्ट किया। और उन्होंने ऐसा क्यों कहा, उसके पीछे वजह क्या थी, मैंने बताया था आपको कि एक फैकल्टी, एक टीचर की, मतलब टीचर को मार देता है एक चेचन्या से जो माइग्रेंट फैमिली का एक बंदा, एक स्टूडेंट, वो अब चेचन्या से कौन माइग्रेंट कर माइग्रेट करके आए, इस मुस्लिम्स, तो उन्होंने उस बंदे ने क्या किया है, उसको असैसिनेट कर दिया एक टीचर को अपने स्कूल के को। तो उस बात से ज़्यादा एग्रेवेशन आ गया, तो इस वजह से इमैनुअल मैक्रोन ने स्टेटमेंट दे दिया। तो उस बेसिस पे आप देखोगे तो उधर टर्की और पाकिस्तान ने खुल करके और अपनी एथनिसिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, अब आपको पता है कि इनकी एक अलायंस बन रही है, टर्की हो गया, पाकिस्तान हो गया, मलेशिया हो गया, जो अपनी इस्लामिक एरा में, एरिया में अपना खुद का डोमिनेंस बताना चाह रहे हैं कि अब Saudi Arab is no more a leader, ठीक है। अब सऊदी अरब थोड़ा सा लिबरलिज्म की तरफ जा रहा है, क्यों? क्योंकि उनकी इकोनॉमी अब थोड़ी थोड़ी कोलैप्स कर रही है और उनके पास में इतना स्पेस नहीं है कि वो राइज कर सकें। तो इस केस में क्या हो गया कि अभी इंडिया ने स्टेटमेंट दिया है इमैनुअल मैक्रों के फेवर में कि भाई टर्की को और पाकिस्तान को इस तरीके के स्टेटमेंट से बचना चाहिए क्योंकि वो उनका लोकल इशू है। खैर अब वापस आ जाते हैं कि चाइना इशू पे ही पर्टिकुलर ये नहीं कि इंडिया और यूएसए आगे आ रहे हैं साथ में, बाकी बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जहां पर कहीं ना कहीं इंडिया के लिए यूएसए के लोगों के मन में भी कहीं ना कहीं एक ट्रस्ट का भाव इंक्रीज हो रहा है। हाँ, ये बात ठीक है कि धीरे-धीरे हम देख सकते हैं कि चाइना जो अमेरिकन लोग हैं वो भी कहीं ना कहीं इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं कि चाइना भी है ना कि अमेरिका की डिक्लाइन के बेसिस पे राइज नहीं कर रहा है, चाइना का खुद का भी कहीं ना कहीं अपना रोल रहा है कि कैसे वो राइज कर रहा है। That means global pre eminence of USA ये जो है ना, ये कहीं थ्रेट पे नहीं है अभी भी, कहने का मतलब ये। तो पॉइंट यहाँ पे यही आ जाता है कि आपने एग्रीमेंट तो कर लिए, बहुत बढ़िया, बट हमें बहुत सोच समझ के आगे बढ़ना चाहिए। अब बताते हैं यहाँ पर विवेक काटजू जी कि भाई जो इंडिया और यूएसए का जो है ना इंडिया यूएसए के बीच में जो टाइज़ हैं इसमें आप देखोगे तो ये पार्टनरशिप है ना कि अलायंस। अब अलायंस और पार्टनरशिप में डिफरेंस क्या होता है ये देखो आप। अलायंस में तो भाई आपको बहुत सारे कॉम्प्रोमाइजेस करने होते हैं और कहीं ना कहीं एक आउटसाइड एलिमेंट पे बेस्ड होता है ये, समझ गए। दूसरी तरफ आप देखोगे तो पार्टनरशिप में आपको कोई बाहरी एलिमेंट की ज़रूरत नहीं होती, आप अपने खुद के इश्यूज़ को ध्यान में रखते हुए फिर आगे बढ़ते हो, राइट। अलायंस करते हो तो आपको ज़्यादा प्राइस पे करनी पड़ती है, इवन आपकी ऑटोनॉमी को भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है अगर आपका पार्टनर थोड़ा बड़ी पावर है तो। तो यहाँ पर इंडिया को इस चीज़ को लेकर के कॉशियस रहने की ज़रूरत है कि this is not an alliance, ठीक है। आपको भी ये चीज़ समझने की ज़रूरत है। अलायंस होता तो इंडिया की ऑटोनॉमी नहीं रहेगी और इंडिया को बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, बट ये क्या है, एक पार्टनरशिप है। और ये अपने आप में क्रूशियल क्वेश्चन भी बन के निकलता है कि किस तरीके से इंडिया जो है अपनी इस यूएसए के साथ में रिलेशनशिप को जो बाइडन अगर आते हैं तो वो मेंटेन कर पाएंगे, वो भी पर्टिकुलरली चाइना की पर्सपेक्टिव में अगर देखें तो, क्योंकि ट्रंप तो देखो अपनी तरफ से जो भी उन्होंने जो करना था उन्होंने बहुत कुछ कर दिया, बट आप एक चीज़ ये भी नोटिस करो कि ट्रंप ने चाइनीज़ सेंसिटिविटीज़ को कहीं ना कहीं अब थोड़ा बहुत एड्रेस भी किया। जैसे बातचीत हुई तो आपको पता है ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप और चाइना के रिप्रेजेंटेटिव्स के बीच में बातचीत हुई कि भाई कैसे भी करके ट्रेड वॉर को थोड़ा सा डाउन किया जाए। ये प्रीवियस न्यूज़ बता रहा हूँ मैं आपको। तो कहने का मतलब कोशिशें तो देखो होती रहती हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये अलायंस है कोई, जैसे कि एक्सेस पावर्स को हराने के लिए सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे हुआ था। इसके अलावा अगर हम देखें तो एग्रीमेंट जो है ना ये फुल डिफेंस एंगेजमेंट है, ठीक है, यूएसए के साथ में। तो आप इसमें आगे जाके देखोगे तो राइटर ये बताना चाह रहे हैं यहाँ पे कि नेचर और इंटेंसिटी हम कॉपरेशन की देखें ना तो वहाँ पर भी कुछ ना कुछ कंसर्निंग इश्यूज रह जाते हैं, क्योंकि क्योंकि ये डॉक्यूमेंट जो है ना वो कुछ चीज़ें इनेबल कर रहे हैं, वो इनेबलिंग जो चीज़ें हैं उन चीज़ों को हमें समझने की ज़रूरत है। वो ये कि यूएसए अगर इंडिया के साथ में कोई भी मिलिट्री से रिलेटेड या कोई भी स्ट्रेटेजिक इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा है तो वो देखो पब्लिक डोमेन में तो आएगी नहीं, वो तो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन होगी। अब आप एक चीज़ बताओ कि क्या हम कोई हंड्रेड परसेंट किसी दूसरे कंट्री की इन्फॉर्मेशन पर रिलाई कर सकते हैं? नहीं ना। तो इसलिए हमें थोड़ा सा कोशिश यहाँ पर भी रहने की ज़रूरत है कि हमारी नेशनल सिक्योरिटी तभी इंश्योर होगी कि हम हमारे खुद के इनपुट्स पे बेस्ड, इन्फॉर्मेशन पे बेस्ड हमारी खुद की स्ट्रेटेजी बनाएं। मतलब हंड्रेड परसेंट हम यूएसए पे रिलाई नहीं कर सकते, ठीक है। अब इसके अलावा हम देखें कि इसमें कोई लड़ाई वाली बात नहीं है कि हाँ इंडिया और यूएसए दोनों जॉइंटली एक किसी चीज़ के लिए आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इंटरनेशनल नॉर्म्स के हिसाब से देखें तो इंडो पैसिफिक रीजन आज अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट एरिया बन चुका है। अगर जियो स्ट्रेटेजिकली अपन बात करें, जियो पॉलिटिकली अगर बात की जाए तो इस रीजन के हिसाब से two plus two joint statement है ना, उसमें भी आपने, आप अगर नोटिस करो तो वहाँ पर चाइना के बारे में ऐसा पर्टिकुलर मेंशन नहीं किया हुआ है, पर हाँ इंडिकेशन ज़रूर है कि चाइना जो अपनी एग्रेशन दिखा रहा है ना, चाहे वो डिप्लोमेटिक पोस्चर हो या फिर इंडो पैसिफिक रीजन में अपनी जो एग्रेशन लगातार दिखा रहा है, या रही सही में हम जानते ही हैं ईस्टर्न लद्दाख में जो चाइना ने दिखाया, तो आप देखोगे तो इस चीज़ में कहीं ना कहीं क्वाड और मालाबार एक्सरसाइज के बारे में भी बार बार बात आती रहती है। तो यहाँ पर कॉमनैलिटी ऑफ the concern है, ये बात सही है चाइनीज एक्शन के लिए, बट that doesn't mean कि केवल चाइना को कंटेन करना ही है। प्रॉस्पेरिटी भी तो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, इकोनॉमिक टाइज भी तो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। केवल चाइना को कंटेन करना is not the target. Main point यहाँ पे राइटर ये निकाल के लेके आ रहे हैं। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो देखो क्वाड के लिए इन्होंने, ट्रंप ने अपने आप को बहुत आगे, मतलब प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस को देखते हुए बहुत आगे कदम बढ़ाया है और इंडिया ने भी इस डिसीजन में बिना मतलब बहुत सोच समझ करके आगे बढ़ा है, बहुत पर्पजिव वे के अंदर आगे बढ़ा है ये क्वाड ग्रुप। तो रही सही में आप देखोगे तो रियल डायरेक्शन अगर क्वाड की देखी जाए तो वो, वो इस तरीके से निकल के आती है कि भाई चाइना का किस तरीके से बिहेव रहता है आने वाले कुछ सालों में और यूएसए का क्या बिहेव रहता है चाइना को लेकर के। तो कहने का मतलब दोनों चीज़ें अपनी तरफ देखी जाएगी। रीज़न बीइंग वही एडमिनिस्ट्रेशन में चेंजेस आएंगे तो क्या हो सकता है, वो वाली बात है, ठीक है। तो अगर क्वाड को लेकर हम कहीं ना कहीं एक्सेसिव एंथुजियास, एंथुजियाज्म में आ जाएं कि बस Quad is the solution, final solution, ये प्रीमैच्योर होगा, हमें इतनी जल्दी इस चीज़ पे कंक्लूजन पे नहीं पहुंचना चाहिए। दूसरी तरफ ये तो हो गया देखो मिलिट्री या फिर कंटेनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा हम बात करें चाइना को इंडिया कैसे टैकल करे, तो राइटर एक चीज़ बोलते हैं, हमें इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट होना पड़ेगा, ठीक है। ये अपने आप में है डिफिकल्ट प्रोसेस को, बिल्कुल सही है, बट इसके अलावा कोई और ऑल्टरनेटिव है ही नहीं। हमें कहीं ना कहीं चाइना के मैन्युफैक्चर गुड गुड्स से अपनी इंडिपेंडेंस इंश्योर करनी होगी, वहाँ से वहाँ पे हमारी जो निर्भरता है उसको कम की ज़रूरत है। रही सही में यूएस और इंडिया के जो रिलेशनशिप है वहाँ पर आप देखो तो कंपैटिबिलिटी आपको ज़्यादा दिखाई देती है बजाय कि चाइनीज़ ट्रेड प्रैक्टिसेस के। मतलब चाइना जो अपनी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करता है वो, और दूसरी तरफ इंडिया और यूएसए के इंटरेस्ट, वहाँ पर आप देखोगे तो चाइना के साथ में इतनी एडजस्टमेंट या इतनी सेटिंग नहीं सेट होती है, क्योंकि चाइना तो देखो अपनी तरफ से कहते हैं ना डेट ट्रैप वाली पॉलिसी यूज़ करता है, चेक पॉलिसी यूज़ करता है, लोगों को उधार देना दूसरे कंट्रीज़ को और उनको ट्रैप में फंसा लेना, फिर उसके बाद में अपनी रूलिंग करना। जबकि यूएस और इंडिया की जो है वो कंपैटिबिलिटी बेस्ड एक कहीं ना कहीं पार्टनरशिप इमर्ज होकर के आ रही है। दूसरा, जॉइंट स्टेटमेंट के रेफरेंस में हम देखें तो दोनों कंट्रीज़ ने कहीं ना कहीं सप्लाई चेन को रेजिलिएंट बनाने के लिए बात की है। तो दूसरा आप बात करोगे कि करंट पैराडाइम के लिए हमें ऑल्टरनेटिव्स पे भी काम करने की ज़रूरत है। तो पॉइंट क्या आ गया, देखो आज ग्लोबल सप्लाई चेन में चाइना बहुत डोमिनेट करता है, तो वहाँ पर दोनों कंट्रीज़ आगे जाना चाह रहे हैं। तो देख सकते हो कि यहाँ पर इस पार्टनरशिप में मल्टी डायमेंशंस निकल के आ रही है। दूसरा हम देखें कि हमने जब भी कोई बायलैटरल पार्टनरशिप स्टैब्लिश की है तो हमेशा से traditionally health, education, science, technology इनकी बात की है। बट अब हम बात करें तो हमने कहीं ना कहीं मिलिट्री वाला सेगमेंट है वो भी खोल दिया। बट राइटर जो पॉइंट बोलना चाह रहे हैं वो ये है कि मिलिट्री सेगमेंट आपने खोल दिया, that is okay. Ideological reasons आपके हैं कि चलो ठीक है चाइना का जो कम्युनिज्म है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा डिक्टेटरशिप को लेकर के आ रहा है, बट हमें हमारे मिलिट्री ऑटोनॉमी को भी तो इंश्योर करना है, क्योंकि हमारी ज़रूरतें जो हैं वो सेटिस्फाई कहाँ से हो सकती हैं, indigenous technology based. That means कि आज हम मिलिट्री टाइज यूएसए के साथ में करते हैं तो उसके आप थोड़े दूर के सोच समझ के दूर के अगर सोचे तो देखो कि हम यूएसए के अंदर कोई भी इक्विपमेंट लेंगे तो यूएसए हमें टेक्नोलॉजी दे सकता है, देगा, क्योंकि इन एग्रीमेंट्स के बेसिस पे। दूसरी चीज़, यूएसए की टेक्नोलॉजी की एक्सेसिबिलिटी हमारी आएगी तो हमारी इंडिजिनस कैपेसिटी डेवलप होगी कि नहीं। तो कहने का मतलब ये है कि हम सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ चले जाएंगे। और एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट कि हमें अगर वाकई में हमारी जो सेफ्टी है, सिक्योरिटी है वो इंश्योर करनी है तो हमारी खुद की टेक्नोलॉजी बेस्ड होना चाहिए, और वो टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट में हो जाए तो वो आप देख ही सकते हो यूएसए के टाई, यूएसए के साथ में ये जो चार इंपॉर्टेंट टाइज हैं, ठीक है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। समझ गए? तो इस तरीके से इंडिया और यूएसए के बीच में एक पॉजिटिव साइन आया है, बट वही चीज़ अभी थोड़ा सा कि डिफ़िकल्ट है थोड़ा सा एस्टिमेट करना कि फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि यूएसए का क्या एटीट्यूड रहने वाला चाइना के लिए वो अभी इलेक्शंस के बाद में पता पड़ेगा। ठीक है, अब बाइडन आते हैं, ट्रंप आते हैं, वो टाइम बताने वाला, टाइम बताएगा। ठीक है, ये आर्टिकल भी है कहता हूँ, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी और दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कॉलेजेस में एडमिशन को लेकर के जो कट ऑफ 100% गई है उसके क्या-क्या मायने हैं। ठीक है, ये आर्टिकल लिखा गया है दिशा नवानी के द्वारा। इन्होंने ये बोला है कि जो एक्चुअल में जो न्यूज़ चल बन के आई है वो अभी एक जोक सी दिखाई दे रही है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी, लेडी श्रीराम, इनमें एडमिशन के लिए आप देखोगे 100% कट ऑफ जा रही है। तो यहाँ पे एक सरप्राइजिंग है, ये एक तरीके का हमारे सिस्टम में क्या कमियाँ हैं वो चीज़ें निकाल के लेकर के आ रही है। तो आपने बहुत सारे सवाल सुन लिए कि क्या न्यूमेरिकली ही किसी एक पर्सनैलिटी को या किसी इंडिविजुअल को आप चेक करोगे कि भाई वो क्वालिफाई करने लायक है या नहीं है, या फिर आंसर क्या इस पूरे प्रॉब्लम का केवल एक ही आंसर है कि कैसे भी करके डिजर्विंग लोगों को एडमिशन देना चाहिए, या फिर जो स्टूडेंट्स हैं वो अलग-अलग बैकग्राउंड से आ रहे हैं उन लोगों को एडमिशन किस बेसिस पे दे रहे हो, जबकि एक रिच फैमिली से है तो एक पुअर फैमिली से है, एक गांव से है तो एक अर्बन एरिया से है, तो किस बेसिस पे आप गेज कर रहे हो ये सारा का सारा। और दूसरा, क्या ट्यूशन्स ने कुछ रोल प्ले किया है इस एग्ज़ाम के स्कोर को इतना हाई ले जाने के लिए? तो कहने का मतलब ये बहुत सारे सवाल आपने सुने होंगे, इनके जवाब भी आपको मिले होंगे कहीं ना कहीं, बट पॉइंट जो आता है वो सबसे इम्पोर्टेंट कि हमारे यहाँ पर एक जो कल्चर जो प्रेवलेंट है that is boards exams. Board exam जो होती रहती हैं उसकी वजह से कहीं ना कहीं ये सारी प्रॉब्लम निकल के आई है। बोर्ड एग्जाम्स में जैसे कि आपको पता है, स्टूडेंट चाहे किसी भी बैकग्राउंड से हो, किसी भी कल्चरल इशू का सामना कर रहा हो, किसी भी सोशल बैकग्राउंड से बिलोंग कर रहा हो, कितनी भी इनइक्वालिटीज़ का सामना कर रहा हो, कितने ही उसको रिसोर्स मिले हो, कैसी ही क्वालिटी ऑफ टीचिंग उसको मिली हो, बट उसके बावजूद भी एक बंदा अगर सीबीएसई की एग्ज़ाम दे रहा है जो कि गांव के स्कूल से है और जहां पर बहुत ही सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, और एक बंदा बहुत ही रिच फैमिली से है जिसको हर एक फैसिलिटी अवेलेबल है, तो फिर भी आप देखो सीबीएसई में जब कॉपी चेक होती है तो किस बेसिस पे मार्क दिए जाएंगे कि उन्होंने कॉपी में कितना लिखा। तो क्या ये वाकई में हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के बेसिस पे है? बहुत बड़ा सवाल है ये। इसके अलावा आप देखोगे कि जो फंडामेंटल डिफरेंसेस हैं उनको इग्नोर किया जाता है, सोशल लोकेशंस को इग्नोर किया जाता है, और साथ में आप देखोगे हर एक तरी हर एक बंदे को यूनिफॉर्मली ट्रीट किया जा रहा है। तो ये बिल्कुल ही जो हम इम्पार्शियलिटी की बात करते हैं ना, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर फॉल्स होती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर तो पार्शियलिटी बिल्कुल है। तो सक्सेस और फेलियर को लेजिटिमाइट करने के लिए ये जो बोर्ड्स बोर्ड एग्जाम्स होती हैं ये कहीं ना कहीं अपने आप में स्ट्रक्चरल लिमिटेशंस हैं। स्टूडेंट्स 99% तक स्कोर कर रहे हैं और फिर उसके बाद में आप देखो तो भी उनको लेडी श्रीराम जो कॉलेज है वहाँ पर एडमिशन नहीं मिल रहा है। तो ये तो अपने आप में एक चीटिंग हो गई उन स्टूडेंट्स के साथ में, 99 स्कोर करने के बाद में भी उनको एडमिशन नहीं मिल रहा। और दूसरी तरफ आप देखो कि क्या वाकई में 100% स्कोर करना पॉसिबल है? कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमियां तो हर किसी में रहती है। ठीक है, आप भी UPSC की प्रिपरेशन करते हो और एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हो, कट ऑफ जाती कितनी है भाई? 50% आते आते तो सारे के सारे छट जाते हैं, दस हज़ार जने पंद्रह हज़ार जने पास होते हैं, फिफ्टी परसेंट आते आते हैं। तो ये हंड्रेड परसेंट लाना समझने समझ से बहुत परे की बात है। तो सिचुएशन देखें तो अपॉर्चुनिटीज़ तो देखो अवेलेबल है, बट बोर्ड एग्जाम के बेस पे ही सारे के सारी चीज़ों को आप अगर चेक करोगे, वही वन साइज़ फिट्स ऑल, नहीं नहीं, one size never fits all. ठीक है, तो वो चीज़ आप हर जगह पे अप्लाई नहीं कर सकते हो, तो वो अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है। अच्छा, हायर एजुकेशन या फिर डिग्रीज़ की हम बात करें और वहाँ पर जो स्पेस अवेलेबल है वहाँ पर भी आप देखोगे तो एक तो इनएडिक्वेसी है, दूसरी इनकम्पिटेंस है रिजल्ट्स में। ठीक है, वो टैकल करने की ज़रूरत है हमें। दूसरा आप देखोगे कल्चरल कैपिटल देखो, सोशल कैपिटल देखो, मोटिवेशन देखो, प्रोएक्टिव सपोर्ट देखो फैमिली का, वो कुछ स्टूडेंट्स को मिलता है और बाकी ज़्यादातर को नहीं मिलता। कुछ स्कूल्स ऐसे हैं जहाँ पर शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्वालिफाइड टीचर हैं और उनके पास में आप देखोगे कि मार्क्स की इंपॉर्टेंस के बेसिस पे वो बहुत शानदार तरीके से एक्स्ट्रा क्लासेस कंडक्ट करा रहे हैं, ट्यूशन ले रहे हैं, मतलब हर तरीके से वो प्लस में है। और दूसरी तरफ आप देखोगे तो जो डाउन ट्रोडन सेक्शंस हैं उनको उनको एक फैसिलिटी नहीं मिल रही है, उनको जो बेसिक मिनिमम मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो भी प्रॉपर नहीं मिल रही है। तो एक तरफ तो बच्चे जो हैं स्मार्ट बन रहे हैं, लर्निंग और राइटिंग की उनकी प्रैक्टिस हो रही है, और दूसरी तरफ उनको जब क्लास ही नहीं प्रॉपर कंडक्ट हो रही है तो वो कहाँ से परफॉर्म करेंगे, कहाँ से वो हंड्रेड परसेंट स्कोर कर पाएंगे, सोचने वाली बात है। इसके अलावा हम देखें हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो आप देखोगे नॉलेज को क्वांटिफाई कर दिया गया है, क्वालिटी नहीं क्वांटिफाई कर दिया गया है, जहाँ पे मेमोराइज करो, इवेल्युएट करो और रैंक दे दो, that's it. इसके अलावा ज़्यादा कुछ दिमाग लगाना ही नहीं है। तो सोशियो कल्चरली डिसएडवांटेज ग्रुप जो है ना, उनके साथ में ये अपने आप में धोखा है, और जो प्रिविलेज कैटेगरी है वो अपने आप में हमेशा से फिर वही प्रिविलेज ही बनी रहेगी, उनको कहाँ फिर बाद में मौका मिल रहा है डाउन ट्रोडन सेक्शन को। यहाँ पे राइटर बहुत शानदार एग्जाम्पल देते हैं यूपी का। बोले यूपी में जो बोर्ड्स में टॉप जिसने किया उसकी परसेंटेज थी 97%, तो भाई 97% वाले को भी आप जो टॉपर है यूपी में उसको आप एडमिशन नहीं दोगे, ठीक है। हमारे यहाँ पर जो बोर्ड एफिलिएशन होता है वो तीन तरीके से होता है, एक तो सेंट्रल, एक रीजनल और एक इंटरनेशनल। अब यहाँ पर आप देखोगे तो हर जगह पे तरीका वही है, तो ये चीज़ चलने वाली थोड़ी ना, 97% स्कोर बच्चा कर रहा है उसके बावजूद आप एडमिशन नहीं दे रहे हो, ठीक है। दूसरा आप देखोगे जो बेसिक हमारे यहाँ जो एक गैप है वो देख सकते हैं कास्ट बेस्ड, रिलीजन बेस्ड और एथनिसिटी बेस्ड। उसको आप होमोजीनियसली कैसे ट्रीट कर सकते हो जी, जबकि कल्चरली वो कितना, सोशली कितना वो प्रॉब्लम्स का सामना करते हैं। तो कहने का मतलब केवल एक अम्ब्रेला आपने तान दिया जिसका नाम है बोर्ड एग्जाम, और सारी की सारी एकेडमिक एक्सीलेंस को उसी के बेसिस पे देखना शुरू कर दिया और इन डिफरेंसेस को अवॉइड कर दिया, जो कि हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंटली इनको एड्रेस करने की ज़रूरत है, ठीक है। इसी तरीके से आप देखोगे तो कॉलेजेस जो हैं वो कहीं ना कहीं एक्सक्लूसिव स्टेटस बना करके भी रहना चाहते हैं, तो वो भी गलत है कि भाई हमारे यहाँ पर तो कुछ लोग ही आ सकते हैं, कुछ स्टूडेंट्स ही आ सकते हैं, तो वो भी तो ठीक नहीं है ना। हमारे यहाँ तो इक्वालिटी को प्रमोट करने की बात की जाती है, आर्टिकल 14 बार बार बोलता है, हमारा पूरा कॉन्स्टिट्यूशन कहीं ना कहीं डाउन ट्रोडन सेक्शन को अपलिफ्ट करने की बात करता रहता है, तो वो चीज़ हम इग्नोर नहीं कर सकते। तो रिफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
आप इंटर कॉलेज कंपटीशन की देखो, वहाँ पर भी देखोगे तो इंटर कॉलेज कंपटीशन में भी क्या है, कंपटीशन को देख करके स्टूडेंट्स को मतलब वही बात है, कौन स्कोर मार्क्स ज़्यादा लेकर के आ रहा है उसी के बेसिस पे आप कर लोगे। तो कहने का मतलब आपनो हेट, आपने हेट्रोजीनियस ग्रुप के जो स्टूडेंट्स हैं उनको ब्लॉक कर दिया है, उनके बीच में जो डिफरेंसेस हैं उनको मिटिगेट करने से आपने अपने आप को साइड में कर दिया है। उनके बीच में आपने कॉमनैलिटी लेकर के आ गए कि हाँ भाई सब कुछ कॉमन हो गया, टेंथ में ट्वेल्थ में कितने मार्क्स स्कोर किए फाइनल एग्जाम में, उसके अलावा कोई मैटर नहीं करता। और भी बहुत चीज़ें हैं भाई, ध्यान दो उन पर। हमारे स्टूडेंट्स में एक टेंडेंसी इस तरीके की होनी चाहिए कि भाई आप अपनी आइडेंटिटीज़ खुद इंडिविजुअली बनाओ। अब यहाँ पर इस तरीके की कोशिश में क्या हो रहा है कि आप हाइड कर रहे हो आइडेंटिटीज़ को, को तो वो चीज़ आप कहीं ना कहीं एड्रेस करो, ध्यान दो। एजुकेशन सिस्टम में आज देखोगे तो एक ब्रांड बन के रह गया है एजुकेशन, कि कैसे भी करके जो अच्छी रैंक लेकर के आएगा उसको सेलिब्रेशन किया जाएगा। आप भी देखो स्कूलों के बाहर कितने बढ़िया बड़े बड़े पैम्पलेट्स लगा पैम्पलेट्स बना के रखते हैं, बैनर लगा के रखते हैं, हाँ जी इसके 89% है, इसके 72% है, इसके कितने। थोड़ा सा आप देखो तो सही बच्चों के, दूसरे बच्चों के क्यों कम मार्क्स आए हैं। हाँ ये हो सकता है कि कुछ बच्चे पढ़ने में बिल्कुल इंटरेस्टेड ना हो, वो आगे कुछ करना ही नहीं चाहते हैं, केवल टाइम पास करते हैं, बट सभी तो नहीं हो सकते ना, वो ध्यान देने की ज़रूरत है। तो एलिनिएशन को टैकल करने की ज़रूरत है। वही बात आ गई कश्मीर वाली बात कि भाई लोगों को समझो तो सही, उनकी कमियां क्या हैं, उनकी परिस्थितियां क्या चल रही है, उनके हिसाब से उनको टैकल करो, फिर उसके बाद में उनको अपलिफ्ट करो। तो ये जो एक्सक्लूजनरी जो डिवाइस है ना बोर्ड एग्जाम्स, इसको कहीं ना कहीं हमें हटाने की ज़रूरत है। एजुकेशन सिस्टम को और इंक्लूसिव करने की ज़रूरत है। और जो ये आप एंट्रेंस जो देते हो बड़ी बड़ी एजुकेशन सिस्टम में, और हायर एजुकेशन पेनिट्रेशन हमारे वैसे ही बहुत कम है। अभी कितना एनरोलमेंट है, 26%, टारगेट हमने कितना कर रखा है 50% का नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के बेसिस पे। और अगर वो अचीव करना है तो इस तरीके के एक्सक्लूजनरी डिवाइसेज आप यूज़ करोगे तो कहाँ इक्वालिटी आएगी, कहाँ जो डाउन ट्रोडन सेक्शन है वो अपने आप को एम्पावर्ड फील करेगा। ठीक है, तो इस तरीके से एजुकेशन में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमारा फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम और हमारा जो असेसमेंट और रिवॉर्ड सिस्टम है उसमें एक थॉरो चेंज आए, थॉरो स्टडी की जाए कि किस तरीके से यूथ स्टूडेंट्स पे ये इम्प्लीकेशंस डालता है। ओके, और कोविड नाइन्टीन अपने आप में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वही बात, क्राइसिस है, यूज़ करो इसको। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है अनफिनिश्ड टास्क, ताहिर महमूद के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। जैसे कि आपको पता है डीपीएसपी में हमारा जो पार्ट फोर है उसमें आर्टिकल 44 आता है, वो कहता है यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में जब बात की जाए, इसका मतलब ये हो गया कि सभी फैमिलीज़ को इक्वली ट्रीट किया जाएगा। That means सभी पर्सनल लॉज को हटा करके कॉमन फैमिली लॉ लाया जाएगा।
जो कि हमारी पूरी इंडियन टेरिटरी सारी डाइवर्सिटीज़ को सबज्यूम करेगा या फिर कवर करेगा। ठीक है, तो इस तरीके से यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब ये है कि जो जितने भी पर्सनल लॉज हैं, जितने भी फैमिली लॉज हैं, उनको हटाया जाए और थ्रू आउट इंडियन टेरिटरी हम एक यूनिफॉर्म लॉ लेकर के आए जिसके बेसिस पे फैमिलीज़ का एक कंडक्शन आगे जाएगा। अब आप देखोगे हमारे यहाँ पर territorial diversity point of view से देखा जाए तो प्री इंडिपेंडेंस इरा से ही हमारे यहाँ पर बहुत सारे वेरिएशंस देखे जा सकते हैं। देख, जैसे कि जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट या पार्लियामेंट कोई भी लॉ लेकर के आती है तो क्या कहती है कि the the whole of the law will be applicable in in the whole of India except the state of Jammu and Kashmir. अब तो चलो स्टेटस हटा दिया गया है, but except Jammu and Kashmir, तो यहाँ पे आप कहाँ पे आर्टिकल 44 को अप्लाई कर रहे हो? दूसरी बात, क्योंकि ऑल यूनियन टेरिटरी बोल रहे हो ना आप, यहाँ पे देखो throughout the territory of India, तो ये चीज़ कैसे हो रही है? दूसरा आप देखोगे 1968 में एक्ट आया जिसमें जितने भी एक्ट बने तो ये बोला गया उस मतलब 1968 में एक्ट आया गया, लाया गया, तो उसमें क्या कहा गया कि बोले nothing herein contain shall apply to the renonsant in duty of Pondicherry. Pondicherry के जो लोग हैं, जिन लोगों ने फ्रेंच नेपोलियन लॉ जिन्होंने अडॉप्ट किया, ये मैं आपको बताऊंगा रेनोसेंट्स कौन होते हैं, आगे आएगा इसी आर्टिकल में कि जो रेनोसेंट्स हैं उन पर अप्लाई नहीं होगा। तो भैया यहाँ पर फिर ये वाली बात कहाँ फुलफिल हो रही है, throughout territory of India. इसी तरीके से आपको पता है जो कॉमन सिविल कोड है वो गोवा दमन दीव का अलग से चलता है, क्योंकि पोर्चुगीज़ का रूल था यहाँ पे, वहाँ पर भी इंडिया के rules as it is apply नहीं होते हैं। तो नागालैंड और मिजोरम जैसे जो स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट में, वहाँ पर भी आर्टिकल 371 ए और आर्टिकल 371 जी इनके बेसिस पे वहाँ पर भी कुछ ना कुछ अमेंडमेंट, कुछ ना कुछ चेंजेस होकर के फिर अप्लाई होता है। तो कहने का मतलब आपने जितने भी कानून बनाए हैं तो आर्टिकल 44 जिसके बारे में रिपीटेडली बात होती रहती है कि भाई कैसे भी करके हमारे यहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लाओ, तो पहले भाई ये जो टेरिटोरियल गैप्स है ना, इनको हमें ख़त्म करने की ज़रूरत है। रीज़न बीइंग कि नॉर्थ ईस्ट में तो ये बोलते हैं कि वहाँ पर जो कस्टमरी लॉज हैं या फिर जो भी एक्सेप्शंस मैंने बताया आपको, चाहे गोवा दादरा सॉरी गोवा दमन दीव हो गया, या फिर आप बात कर लो मिजोरम नागालैंड हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, तो यहाँ पर रिलीजियन या फिर वहाँ पर बेस्ड जो कस्टमरी लॉज हैं उनको ज़्यादा प्रेवलेंस दी जाती है कि भाई अभी इन लोगों को इनकी बात ही मानी जाएगी। दूसरा, अगर वहाँ की लोकल लेजिस्लेचर सेंट्रल लॉज को मान लेती है तो वहाँ पर अप्लाई होगा। तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को हम अवॉइड कर रहे हैं कि वाकई में throughout entire throughout country हमारे यहाँ पर जो एक फैमिली लॉ होना चाहिए जिस जिसका बेस है आर्टिकल 44, वो कहीं ना कहीं सब एक तरीके से आप कहते हो सबसाइड हो रहा है, कहीं ना कहीं इग्नोर हो रहा है। अब चाहे हिंदू मैरिज एक्ट 1955 की बात करो या फिर Muslim women protection of rights on marriage act 2019 की बात करो, ठीक है, तो ये दोनों के दोनों कानून भी वहाँ पर अप्लाई नहीं होते हैं। चलो गोवा, दमन दीव और की बात करें, देखो पुर्तगालियों का यहाँ पे रूल था, इनकी प्रेवलेंस यहाँ पे थी और इन्होंने नेटिव कस्टम और यूसेज को कहीं ना कहीं अपलिफ्ट रखा, मतलब कहीं ना कहीं अपहेल्ड रखा कि यूँ नहीं कि पुर्तगाली जो चाहेंगे वो एग्जैक्टली वैसा का वैसा होगा। तो 1867 में पोर्चुगीज सिविल कोड आता है जो पास तो होता है कहाँ से, लिस्बन, लिस्बन पुर्तगाल की जो कैपिटल है, पोर्चुगल की जो कैपिटल है वहाँ से। बट यहाँ पर जब आता है तो यहाँ के जो लोकल जो कस्टम है, लोकल जो यूसेज हैं, उनको सेफ गार्ड करते हुए वो सिविल कोड बनाया गया था और वो आप देखोगे लगातार अभी भी बना हुआ है। तो आप देख सकते हो कि वो चीज़ अभी तक भी हमने चेंज नहीं की। हाँ, ये बात सही है कि 1910 और 1946 में उन्होंने कुछ ना कुछ चेंजेस भी किए हैं, बट अभी भी हम बात करें तो गोवा तो अब तो इंडिया का इंटीग्रेटेड पार्ट बन चुका है ना, गोवा तो अब इंडिया का खुद का एक स्टेट बन गया है। दूसरी तरफ आप देखोगे दमन दीव जो है वो अब तो दादरा नगर हवेली के साथ में मर्ज होंगे, तो क्या इसमें क्या चेंजेस होंगे, क्या प्रोविज़न होगा, क्या नॉर्मली अदर यूनियन टेरिटरीज जैसे दिल्ली के अंदर जिस तरीके से रूलिंग अप्लाई होती है उसी तरीके से दमन दीव में लगेगी, और गोवा में अभी तक क्यों नहीं हो पाई, जबकि गोवा जो है नाइनटीन सिक्सटी, 1987 में एक प्रॉपर स्टेट भी बन के निकल के आ गया था। तो कहने का मतलब ये आ रहा है कि हमारे यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात तो की जा रही है, अप्लाई करने की बात भी होती है, तो वो चीज़ हम देखें तो थ्रू आउट इंडिया अलग अलग रीजन्स को हमने थोड़ा बहुत एक्सेप्शन दे रखा है, जिसमें से सबसे पहला आपने गोवा और दमन दीव के बारे में बात कर ली। अब बात करते हैं पौंडीचेरी की। पुदुचेरी जो आज है वहाँ पर फ्रेंच रूल चलता था, तो वहाँ पर दो तरीके के रूल होते थे, ठीक है, बिफोर इंडिपेंडेंस बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। एक तो पर्सनल लॉ कौन फॉलो करना चाहता है, एक कोड नेपोलियन ऑफ 1804 ये। अब कोड नेपोलियन 1804 जो है उनको रेनाउंसर या रेनोसेंट बोल दिया था। आगे आपका ये टर्म क्लियर हो गया, कोड नेपोलियन मतलब वहां पर जो खुद की फैमिली के जो कोड हैं, फैमिली को जो चलाना चाह रहे हैं, उनके लॉज क्या हैं, या तो पर्सनल हो सकते हैं या कोड नेपोलियन ऑफ 1804 वो फॉलो करते हैं। तो आप देखोगे कि अब पुदुचेरी मर्ज हुए कितने साल हो गए हैं, पुदुचेरी के लिए आपने एक्सक्लूसिवली 1968 में एक्ट भी बना दिया है, पर अभी भी जो सेंट्रल लॉज हैं वो वहाँ पर जो रेनोसेंट्स हैं ना उन पर अप्लाई नहीं होते। क्यों जी, क्यों नहीं होते? अप्लाई होने चाहिए, क्योंकि आप बा-, बात क्या करते हो, थ्रू आउट इंडियन टेरिटरी, वो ज़रूरी है। फिर बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। चलो आर्टिकल 370 आपने एक्सक्लूड कर दिया अभी थोड़ा सा अमेंडमेंट करके कॉन्स्टिट्यूशन में 5 अगस्त 2019 को, बट उसके बाद में भी आप देखो तो ड्रास्टिकली चेंजेस की ज़रूरत है। अब जम्मू कश्मीर में तो चलो ठीक है सारे के सारे लोग अब अप्लाई होना शुरू हो जाएंगे, बट दूसरी तरफ हम देखें तो अभी भी जो वहाँ के लोग हैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं है, ठीक है।
एक सेकेंड। तो राइटर ये बोल रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में जिस तरीके से वहाँ के जो फैमिली लॉज थे, जो वहाँ पे वो लोकल लॉज जो चलते थे, उनको आपने रिपील कर दिया और एकदम से सारे सेंट्रली जितने भी लॉज थे वो आपने अप्लाई कर दिए। तो यही चीज़ आप इन बाकी रीजन्स में भी लगाओ, गोवा में, दमन दीव, पुदुचेरी, नागालैंड, मिजोरम, जिससे क्या होगा कि जो एक्चुअल डॉक्ट्रिन है ना यूनिफॉर्मिटी की बात करें, जो कि फैमिली लॉज पर्टिकुलर जिसको हम बोल रहे हैं कॉमन सिविल कोड, वो हमारे एंटायर नेशन में आ पाएगा। तो कहने का मतलब इसके लिए कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि आप कुछ ग्रुप्स को आप एक्सेप्शन दो, कहीं पर आप सेपरेशन दो कि नहीं आप अपने कस्टम जो आपका खुद के कस्टम चलते आ रहे हैं उनके बेसिस पे आप चलते रहो, या फिर आपके लोकल जो फैमिली लॉज है उनके बेसिस पे चलते रहो। नहीं, हमारे यहाँ पर फंडामेंटल राइट है, that is equality before law, equal protection of the law. तो इसका मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के इस प्रोविजन को हमें अपहेल्ड करने की ज़रूरत है। आर्टिकल 44 की जो एक्चुअल में सोल है, एक्चुअल में जो उसकी फील है, वो तभी अप्लाई होगी जब थ्रू आउट कंट्री हमारे यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा। समझ गए? तो जम्मू कश्मीर में जिस तरीके से किया, बाकी इन स्टेट्स में, इन यूनियन टेरिटरीज में भी आपको करना चाहिए, जिससे कि एक्चुअल में जो नीड है, एक्चुअल में जो प्रोविजंस आर्टिकल 44 के, वो आप इंप्लीमेंट कर सको। Okay, so this is all about आज की Discussion के बारे में। Okay, thank you.